शास्त्रों में कहा जाता है कि माँ बाप के कर्ज को बच्चे कभी नहीं उतार सकते, वो आजीवन उनके ऋणी रहते हैं शास्त्रों की। लेकिन हकीकत यह है कि आज भी कई माँ बाप अपनी जिंदगी बच्चों से दूर वृद्धाश्रम में गुजार रहे हैं। उम्र के उस पड़ाव पर जब उन्हें सबसे ज़्यादा परिवार और ख्याल रखने वालों की ज़रूरत होती है, तो ऐसे में उन्हें अकेला छोड़ दिया जाता है। ऐसा ही एक वाकया varanasi के रहने वाले श्रीनाथ खंडेलवाल जी का है, जो कि कई सारी किताबें लिख चुके हैं, जो कि एक अच्छे लेखक हैं, 80 करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं, जिन्होंने 400 से अधिक किताबें लिखी हैं, 18 पुराण और 21 उपपुराण का अनुवाद किया। लेकिन घर से संपन्न होने के बावजूद बुजुर्ग पिता श्रीनाथ खंडेलवाल को बेटों ने उन्हें घर से निकालकर वृद्धाश्रम पहुंचा दिया है। बुजुर्ग पिता 4 महीने से वृद्धाश्रम में रहकर अपना गुजर बसर कर रहे हैं। तो देखिए, ये सीधी तस्वीरें आप जो देख रहे हैं ये varanasi की हैं और varanasi में रिश्तों को शर्मसार करती ये तस्वीरें आ रही हैं।
परिसर में पहले टीबी और कुष्ठ रोगियों का पुनर्वास और चिकित्सा दोनों था। अब लेप्रोसी और टीबी के पेशेंट कम हो गए और दवाएं बाहर में उपलब्ध नहीं होने से ये जो है 2018 में वृद्धाश्रम में कन्वर्ट कर दिया गया। कुल 25 लोग हैं, माता पिता मिला के 25 लोग हैं। नहीं, हमारे यहाँ सरकार का कोई अनुदान नहीं है। ये हमारे यहाँ कुछ मुख्य दानी हैं, वैसे भी एक दो रोज कभी कभी आ जाते हैं, लेकिन जैसे संजय सरीन है, डॉक्टर MK Srivastava है, राहुल सिन्हा है।
में कभी जाति नहीं देखना, कन्या जो है कभी जात मत देखना, कन्या भगवती होती है। तो इसी कारण मैंने कभी मुस्लिम या हिंदू विवाद नहीं समझा अपने मन में कन्या के बारे में।
कोई नहीं बाबूजी।
और उस कन्या ने बहुत बड़ा उपकार किया, हमारा जीवन बचा दिया है, ऐसा कोई नहीं करेगा। जानते हुए कि मैंने नाम फर्जी रखा है केवल समाज से उसको बचाने के लिए।